किसान भाइयों, इस वीडियो में हम सोयाबीन के मंडी भाव के बारे में बात करेंगे। सोयाबीन का भाव आने वाले कुछ महीनों में यानी कि दिसंबर में सोयाबीन का भाव क्या देखने को मिल सकता है, सोयाबीन में कब तेज़ी आ सकती है और ऊपर में सोयाबीन का भाव कहां तक जा सकता है। किसान भाइयों, पिछले कुछ दिनों से जो सोयाबीन का भाव है उसमें काफ़ी ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को मिला है। एक समय ऐसा था एक सप्ताह पहले का जब सोयाबीन का भाव 5200 से 5300 रुपये तक ऊपर में पहुंच चुका था, लेकिन आज के फ़िलहाल मंडी भाव के बारे में बात की जाए तो सोयाबीन का एवरेज भाव 5000 के आसपास ही ट्रेड करता नजर आ रहा है। ऐसे में सवाल ये आता है कि सोयाबीन के भाव में लगातार उतार चढ़ाव क्यों हो रहा है, लगातार उत्पादन कम होने के बाद भी सोयाबीन में तेज़ी क्यों नहीं बन पा रही है, सोयाबीन का स्टॉक कितना किया जा रहा है और आने वाले समय में सोयाबीन के बाजार में क्या स्थिति बन सकती है। आज के इस वीडियो में आपके सभी सवालों का जवाब मिलने वाला है, तो किसान हित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, वीडियो को लाइक आप कर सकते हैं। किसान भाइयों, सोयाबीन के मंडी भाव के बारे में बात करें तो इस समय पर जो सोयाबीन का भाव चल रहा है वो काफ़ी कम चल रहा है। ऐसे में 5000 के आसपास किसान भाई अभी भी सोयाबीन को बेचने को तैयार नहीं है। बीते तीन सालों से सोयाबीन की पैदावार लगातार कम हुई है, इसके बावजूद भी भाव इतना कम क्यों है? सबसे पहले बात करते हैं उत्पादन के बारे में। तो किसान भाइयों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि सोयाबीन का जो उत्पादन है वो पिछले तीन सालों से लगातार कम हुआ है, फिर भी सोयाबीन में उतनी अच्छी तेज़ी नहीं है, जिसके पीछे बड़ा कारण है सोयाबीन की मांग। जैसा कि भारत में भले ही सोयाबीन का उत्पादन कम हुआ है, लेकिन विदेशी बाज़ार में अगर अच्छी पकड़ होती है, विदेशों में अगर सोयाबीन का उत्पादन बढ़िया होता है तो भारतीय बाज़ारों में इसका असर देखने को मिलता है और कहीं ना कहीं जो विदेशी बाज़ार में जो मंदी रहती है उसका असर भारतीय बाज़ारों पर पड़ता है। इसी वजह से भी सोयाबीन के भाव में हम लगातार गिरावट देख सकते हैं। इस साल के भाव के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, सोयाबीन का स्टॉक बहुत ज़्यादा मात्रा में किया जा रहा है। अभी भी किसान भाई सोयाबीन को बेचने को तैयार नहीं है। करीबन एक सप्ताह पहले सोयाबीन में थोड़ी बहुत तेज़ी आई थी, जिससे किसानों को उम्मीद जगी थी कि सोयाबीन का जो भाव है वो 6000 तक चला जाएगा, लेकिन फिर से सोयाबीन में गिरावट आना प्रारंभ हो गई और अभी के समय सोयाबीन 5000 और 5100 से 200 रुपये ऊपर में ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा है। किसान भाइयों, कई बार ऐसा होता है कि जो मंडी में आवक है उसका प्रेशर रहता है, जिससे भी सोयाबीन के भाव में 200 से 400 रुपये की तेज़ी अचानक से बन जाती है और फिर से आवक बढ़ने से तेज़ी गायब हो जाती है। ऐसा ही सोयाबीन के बाज़ार पर देखने को मिला है। पिछले कुछ दिनों से जो सोयाबीन की आवक में कटौती हुई थी उससे बाज़ार में तेज़ी आई है और सोयाबीन का भाव बढ़ा था, लेकिन फिर से जब आवक बढ़ी, किसान भाइयों ने सोयाबीन को बेचना या निकालना शुरू किया तो फिर से जो सोयाबीन का बाज़ार है वो मंदा पड़ चुका है। अब किसान भाई सोयाबीन को बेचने को तैयार नहीं है, क्योंकि इतने कम भाव पर किसानों को काफ़ी कम पैसा मिलेगा, इसलिए सोयाबीन का स्टॉक काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। लेकिन जो बाज़ार है वो फिर भी मंदा ही चल रहा है। ऐसे में सवाल ये आता है कि सोयाबीन का भाव कब बढ़ सकता है और सोयाबीन में तेज़ी कब बन सकती है।
किसान भाइयों, दिसंबर का महीना शुरू हो चुका है, कुछ दिनों के बाद नया साल और जनवरी का महीना प्रारंभ हो जाएगा। हालांकि सोयाबीन की फसल को आने में काफ़ी ज़्यादा समय बचा हुआ है। ऐसे में किसान भाइयों को जानना जरूरी होगा कि सोयाबीन का जो भाव है वो आगे क्या रह सकता है। किसान भाइयों, सोयाबीन के ओवरऑल भविष्य के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, सभी किसानों को उम्मीद तो यही है कि जो सोयाबीन का भाव है उसमें तेज़ी आए, लेकिन आंकड़ों के अनुसार विश्लेषण करें तो सोयाबीन में ज़्यादा तेज़ी की संभावना अभी की स्थिति को देखते हुए तो ना ही बन रही है, क्योंकि बीते तीन सालों से जो उत्पादन कम है फिर भी जो भाव है वो यही देखने को मिल रहा है। ऐसे में इस साल जो व्यापारी है वो सोयाबीन में रुचि कम जता रहे हैं, क्योंकि मूंगफली का भाव काफ़ी अच्छा है, पैदावार अच्छी निकल रही है, तेल के रूप में मूंगफली का प्रयोग भी होता है, इसलिए व्यापारीगण मूंगफली की खेती की ओर ज़्यादा अग्रसर हो रहे हैं, मूंगफली की खरीदारी ज़्यादा कर रहे हैं, जिससे भी सोयाबीन का जो बाज़ार है वो थोड़ा ठंडा पड़ चुका है। विदेशी बाज़ारों पर सोयाबीन की काफ़ी ज़्यादा निर्भरता देखने को मिलती है। इस साल के बारे में बात करें तो शुरुआत में खबरें आई थी कि विदेशों में इस साल जैसे कि अमेरिका, ब्राज़ील जैसे देशों में सोयाबीन का जो उत्पादन है वो घटने का अनुमान था, लेकिन अब खबरें आ रही है कि विदेशों में सोयाबीन की पैदावार अच्छी है। आपको मैं बता दूं कि हमारे यहाँ पर बरसात के मौसम में सोयाबीन लगाता है, विदेशों का जो मौसम है थोड़ा अलग होता है। इस समय पर वहाँ पर सोयाबीन की कटाई या थ्रेसिंग होती रहती है, जिस कारण भी इसका असर भारतीय बाज़ारों पर पड़ता है और कुछ हद तक जो भाव है उसमें गिरावट आती है। ओवरऑल देखा जाए तो सोयाबीन के भाव में अभी के समय पर सौ से दो सौ रुपये की तेज़ी के अलावा कोई भी तेज़ी की स्थिति नहीं बन रही है। जैसे ही थोड़ा बाजार सुधार होता है, आवक का प्रेशर कम होता है, अच्छी क्वालिटी आती है तो थोड़ा भाव बदल सकता है, लेकिन अभी के स्थिति को देखते हुए तो शायद ही सोयाबीन के भाव में तूफानी तेजी आए। किसान भाइयों ने अभी भी सोयाबीन का स्टॉक किया है तो आप भी थोड़ा समय निकाल सकते हैं, स्टॉक कर सकते हैं। अगर तेजी आती है तो उसमें बेच सकते हैं। मेरे हिसाब से तो सोयाबीन का भाव बढ़ना काफ़ी मुश्किल है। हालांकि किसी भी चीज़ के भविष्य का सौ फीसदी अनुमान लगाना कठिन है, तो आप कोई भी निर्णय सोच समझ कर अपने विवेक से ले। उम्मीद।